हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Vaid kumar ke gharelu nuskhe और आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं एक बहुत ही इफेक्टिव, बड़ा कारगर नुस्खा, जिसके इस्तेमाल से, जिसको अपनाकर आप अपनी फटी हुई एड़ियों से बहुत आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका है और सर्दियों में सभी को, ज़्यादातर लोगों को ये समस्या हो जाती है। दोस्तों, अक्सर ये प्रॉब्लम महिलाओं को होती है क्योंकि महिलाएं घर में रहकर नंगे पैर रहती हैं और कामकाज में बिजी होने के कारण वो अपने पैरों का ख्याल बिल्कुल भी नहीं रख पाती हैं। अपने चेहरे का तो ख्याल खूब करती हैं, लेकिन पैरों को अनदेखा कर देती हैं। दोस्तों, वो अपने काम में इतनी व्यस्त हो जाती हैं कि उन्हें पता ही नहीं चलता कि ज़्यादातर महिलाएं दोस्तों नंगे पैर ही अपने घर में काम करती रहती हैं और इसकी वजह से ही एड़ियां फट जाती हैं। आज हम आपको फटी एड़ियों के उपाय के बारे में ही बताने जा रहे हैं। अगर आप भी इस उपाय को, इस नुस्खे को अपनाएंगे तो आपके पैर बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे और फिर से चिकने और मुलायम हो जाएंगे। दोस्तों, आइए चलते देखते हैं कि वो उपाय क्या है जिसे अपनाकर आप अपनी फटी एड़ियों से छुटकारा पा सकते हैं और फिर से आपकी एड़ियां चिकनी, मुलायम और चमकदार बन जाएंगी। इसके लिए आपको चाहिए एक चम्मच एलोवेरा जेल, तीन टिकिया कपूर की, और कपूर वही होना चाहिए जो पूजा में इस्तेमाल होता है, और एक चम्मच वैसलीन पेट्रोलियम जेली। तीन चीज़ें आपको चाहिए। अब दोस्तों देखते हैं किस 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 तरह से इस नुस्खे को बना सकते हैं। सबसे पहले आप कपूर की टिक्की लें और उसको पीस लें, पाउडर बना लें। उसमें आप पेट्रोलियम जेली, वैसलीन डाल दें एक चम्मच, और उसमें फिर एलोवेरा जेल भी डाल दें। इन तीनों को अच्छे से मिक्स करके पेस्ट बना लें। बस दवा आपकी दोस्तों बिल्कुल तैयार है। और मुझे लगता है कि आप सभी के घरों में ये चीज़ें हमेशा ही होती हैं, और ना भी हो तो बहुत आसानी से आप इसको किसी भी मेडिकल शॉप से, मेडिकल स्टोर से ले सकते हैं। बस ख्याल आपको यही करना है कि कपूर जो आप लेंगे वो वही होना चाहिए जो पूजा में इस्तेमाल होता है। दोस्तों, इसके बाद फिर आप एक टब में हल्का गुनगुना पानी थोड़ा सा ले लें, जिससे कि आपके पैर उसमें डूब जाएं, इतना पानी होना चाहिए। और उस पानी में आप दो से तीन चम्मच नींबू का रस डाल लें और उसके बाद उसमें दस से पंद्रह मिनट के लिए अपने पैरों को डुबो कर रख लें। पंद्रह मिनट के बाद पैरों को बाहर निकालें, ब्रश से अपने पैरों को रगड़ें, साफ करें और उसी गुनगुने पानी से पैरों को धो लें। उसके बाद टावल से साफ कर लें और उसके बाद एड़ियों के ऊपर या फिर पूरे पैरों के ऊपर आप इस नुस्खे को लगा लें जो हमने आपको अभी बताया है। और उस नुस्खे को लगाकर आप ऊपर से पैरों के ऊपर सॉक्स पहन लें, मोजे पहन लें। और दोस्तों, इस बात का भी ख्याल रखें कि ये नुस्खा आप रात में ही करें, सोने से पहले।
दिन में करने से प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन दिन में धूल मिट्टी आपके पैरों पर जम जाएगी और पैर जल्दी ठीक नहीं होंगे। यदि आप अपने पैरों को धूल मिट्टी से बचा सकते हैं तो आप इस नुस्खे को दिन में भी कर सकते हैं। ठीक है, कोशिश करें कि आप दिन में भी मोजे पहनकर रखें और जूते पहन लें ताकि आपके पैर नंगे ना रह सके, तो जल्दी आपको फ़ायदा होगा। दोस्तों, इस नुस्खे को अपनाकर आप दो से तीन दिन के अंदर अपने पैरों को फिर से बहुत ही खूबसूरत बना सकते हैं और फटी हुई एड़ियों से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। इस उपाय को रोज़ाना यदि आप रात में करें तो ज़्यादा बेहतर होगा, लेकिन आप चाहें तो दिन में भी किसी भी वक्त सुबह से रात तक कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अपनी एड़ियों के लिए महंगे महंगे प्रोडक्ट्स खरीदते हैं तो अब से आपको इन सब चीज़ों की खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये जो नुस्खा हमने आपको बताया है बिल्कुल सस्ता है, आसान है और बहुत ज़्यादा इफेक्टिव भी होता है ये। और ये एकदम फटी हुई एड़ियों से आपको छुटकारा दिला देगा और आपकी जो एड़ियां हैं फिर से चिकनी, मुलायम और बहुत ही खूबसूरत बन जाएंगी। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। बहुत ही ज़्यादा अच्छे नुस्खे देखने के लिए, उनको सुनने के लिए और उनका फ़ायदा उठाने के लिए आप देखते रहें Vaid kumar ke gharelu nuskhe। Video देखने और सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.